हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to my channel. मैं हूं पूजा और फ्रेंड्स आज मैं आप लोग के लिए लेकर के आई हूं Egg Biryani की recipe. फ्रेंड्स बहुत ही ज़बरदस्त Egg Biryani जो है ना ये बन के रेडी हुई थी और मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ कि जो Egg Biryani है ना ये मार्केट से भी कई ज़्यादा गुना अच्छी बनी थी। और आज मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताऊँगी कि आप Egg Biryani घर पर कैसे बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी और बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं है इसमें, बहुत ही जल्दी ये बन के रेडी हो जाएगा और खाने में तो ये ज़बरदस्त है। जब आप इसको मेहमानों को बना के खिलाएंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं पहचान पाएंगे कि आपने ना इस बिरयानी को घर पे बनाया है। आप देख सकते हैं कि एक एक राइस जो है ना बिल्कुल खिला खिला बना है। तो चलिए फ्रेंड्स Recipe स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को Recipe पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करके जाइएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे राइस कुक करेंगे। तो मैंने ना यहाँ पे पानी रख दिया था गर्म होने के लिए। देखिए पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। तो इसमें हम थोड़े से खड़े मसाले डाल देंगे। इसमें मैंने लिया हुआ है दालचीनी का टुकड़ा, इलायची ली हुई है मैंने दो से तीन, तेज़ पत्ता लिया हुआ है, काली मिर्च ली हुई है मैंने, एक स्टार फूल लिया हुआ है। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक ऐड करेंगे और यहाँ पर ना इसमें मैंने एक टेबल स्पून ऐड किया हुआ है रिफाइंड ऑयल, ताकि जो चावल है ना बिल्कुल खिले खिले बने। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चावल। तो मैंने यहाँ पर चावल को ना भिगो के बिल्कुल भी नहीं रखा था, मैंने सेम टाइम इसको वॉश किया है और इसको पानी में डाल देंगे। तो यहाँ पे हमें चावल को ना नाइन्टी परसेंट तक कुक कर लेना है। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स चावल ना अच्छे से कुक हो गया है। मैंने ना इसको नाइन्टी परसेंट तक ही कुक करना है, पूरा एकदम अच्छे से इसको ओवर कुक नहीं करेंगे चावल को। तो इसको हम ना चेक कर लेंगे पहले। तो ये देखिए ये ना अच्छे से ना ये टूट जा रहा है, तो मतलब जो चावल है ना ये कुक हो चुका है। तो अभी ना हमें इसको छान लेना है। तो छानने के लिए ना मैं देखिए इस तरीके से स्ट्रेनर का यूज़ कर रही हूँ। इससे बहुत ही ईजिली जो चावल है ना उसका जो पानी है ना वो निकल जाएगा। तो इसी तरीके से आप भी छान सकते हैं। अगर आपके पास कोई बड़ा सा स्ट्रेनर हो तो उससे आप इस तरीके से छान ले राइस को। तो इस तरीके से जो राइस होगी ना बिल्कुल खिली खिली बनेगी। और इसको ना हमें फैला देना है किसी बड़े से बर्तन में ताकि जो राइस है ना ठंडी हो जाए। दूसरी तरफ यहाँ पे हमें प्याज फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हुए हैं। प्याज को हमें बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो प्याज को बिल्कुल हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर सारा जो प्याज है ना मैं इसमें डाल दे रही हूँ। तो बस देखिए इसको हम फ्राई होने देते हैं, तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक था ना एक को बॉईल करके रख लिया है। तो इसमें ऐड कर देंगे हम हल्दी, रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, इसे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। नमक ऐड कर देंगे इसमें। अच्छे से इसको ना हम मिक्स कर लेंगे इस तरीके से टॉस करके। और अभी ना मैं क्या करूँगी, एक फोक लेना है। फोक से ना हमें इसमें ना इस तरीके से होल कर देना ताकि जब हम एग को फ्राई करें तो ये जो एग है ना वो फटे ना। तो इस तरीके से सभी एग में थोड़ा थोड़ा सा इसमें इस तरीके से होल कर देना है।
तो अभी जो इस एग को हम साइड में रखेंगे, दूसरी तरफ़ हम एक मसाला रेडी करेंगे। तो यहाँ पर लिया हुआ है मैंने दही। यहाँ पे मैंने चार से पाँच टेबल स्पून दही लिया हुआ है। इसमें ऐड करेंगे हम मसाले। तो मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है इसमें एक टेबल स्पून भर के कश्मीरी रेड चिली पाउडर, एक टेबल स्पून ऐड करेंगे इसमें धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ऐड करेंगे इसमें जीरा पाउडर और एक टेबल स्पून मैं यहाँ पे ऐड करी हूँ बिरयानी मसाला। तो यहाँ पे मसाले को ना अच्छे से दही में मिक्स कर लेना है। इस तरीके से जब हम मिक्स करके दही को डालेंगे ना मसालों में तो जो दही होगा ना वो फटेगा नहीं और टेस्ट बिरयानी का बहुत ही अच्छा आएगा। तो अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर देखिए दूसरी साइड जो प्याज है ना ये भी अच्छे तरीके से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इसको हम अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। और इसी तरीके से ना हमें प्याज को इस स्टेज तक फ्राई करना है, अच्छे से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लेना है। बिरयानी के लिए जो प्याज है ना इसी तरीके से रेडी किया जाता है। तो प्याज को हम साइड में रखते हैं। अब इसी ऑयल में हमने जो एग मैरिनेट करके रखा है ना उसको हम फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑयल था ना वो निकाल दिया है। तो एग को हमें यहाँ पे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड जो एग है ना ये फ्राई हो गया है। तो इसको हम साइड में निकाल लेते हैं अलग प्लेट में। और इसी ऑयल में अब हम ना बिरयानी रेडी करेंगे। तो इसमें हम ऐड करेंगे खड़े मसाले। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ इसमें सबसे पहले जीरा, तेज़पत्ता ऐड करेंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर देंगे। इसमें मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक स्मॉल साइज़ का प्याज जिसको मैंने लंबे स्लाइस में कट कर लिया है। प्याज ऐड करेंगे। प्याज को यहाँ पे अच्छे से हमें भून लेना है। इसके बाद में इसमें ऐड कर रही हूँ तीन से चार ग्रीन चिली। ग्रीन चिली को मैंने ना बीच में से कट कर लिया है। ग्रीन चिली ऐड कर देंगे। और देखिए प्याज अच्छे से भून गया है। तब इसमें ऐड कर दें एक table spoon ginger garlic paste. इसको भी मसाले के साथ कुछ सेकंड के लिए हम भून लेंगे। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो टमाटर की प्यूरी। तो टमाटर को देखिए मैंने इस तरीके से पीस लिया है। टमाटर ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे हमें मसाले को अच्छे से भूनना है जब तक कि मसाले में से जो ऑयल है ना वो सेपरेट ना हो जाए। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड जो मसाला है ना ये भून चुका है। हल्का हल्का जो ऑयल है ना वो इसमें से सेपरेट होने लगा है। तो थोड़ा देर और हम मसाले को यहाँ पे भून लेते हैं। और यहाँ पे ये देखिए जो राइस है ना ये हल ठंडी हो गई है। और आप देख सकते हैं कि राइस बिल्कुल खिली खिली बनी हुई है फ्रेंड। और यहाँ पे हमारा जो मसाला है ना ये भी अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे दही का पेस्ट। उससे पहले हम ना जो गैस का फ्लेम है वो बंद कर देंगे और अच्छे से हमें पहले इसको मिक्स कर लेना है। फिर उसके बाद हम दही को मसालों में ऐड करेंगे। अब इसको मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। इसको हाई फ्लेम पर अब इसको हमें लगातार चलाते रहना है ताकि जो दही है ना वो फटे ना। तो गैस का फ्लेम हाई कर दें और इसको लगातार चलाते हुए हमें दही को भून लेना है। तो बस देखिए इसको इस तरीके से ना कंटिन्यूसली आप चलाते रहें। और दही डालने से फ्रेंड्स ये जो Egg Biryani है ना बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही अच्छा उसमें टेस्ट आता है दही डालने से। तो यहाँ देखिए मसालों में ना हल्का हल्का सा ना उबाल आने लगा है। तो अब जो दही है ना वो फटने का डर बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर हमें मसाले को अच्छे से भुनेंगे जब तक कि जो ऑयल है ना बिल्कुल सेपरेट ना हो जाए दही में से। तो बस इसको इसी तरीके से लगातार चलाते रहें।
अब इसमें हम नमक ऐड कर देंगे तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें। मैं यहाँ पर दो टेबल स्पून नमक ऐड कर रही हूँ। नमक डालने के बाद मसाले को यहाँ पे अच्छे से भुनना है। आप मसाले को जितने अच्छे तरीके से भुनेंगे, बिरयानी उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। और देखिए, नमक डालने के बाद ना मसाले का जो कलर है ये चेंज होने लगा है और हल्का हल्का जो ऑयल है ना वो सेपरेट होने लगा है। तब इसको हम और अच्छी तरीके से भुनेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, फाइनली जो मसाला है ना ये भून गया है, ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो गया है। तो अब इसमें हमने जो एग फ्राई करके रखा है ना, एग डाल देंगे। एग को भी हम यहाँ पे ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक से दो मिनट हाई फ्लेम पर इसको हमें भून लेना है मसालों के साथ में। मैं ना बिरयानी दो लेयर में बनाने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा मसाला जो है ना अलग प्लेट में निकाल लिया है और थोड़ा सा मसाला और जो एग है ना उसको हम पैन में ही रहने देंगे और यहाँ पे इसको हमें अच्छे से फैला देना है। और अभी मैंने गैस का फ्लेम जो है ना वो बंद कर दिया है फ़िलहाल। तो पहले हम सारा जो लेयर है, सारा जो डेकोरेशन है ना वो कर लेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम इसके ऊपर ये राइस डाल देंगे। और मैंने इसमें से ना जो खड़े मसाले थे ना वो मैंने निकाल दिए हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैंने राइस की जो एक लेयर है ना वो बना दी है। तो अब हम इसके ऊपर जो हमने प्याज फ्राई करके रखा है ना वो प्याज डाल देंगे और फिर जो मसाला हमने निकाल के रखा है एग वाला उसको भी हम इसके ऊपर अच्छे से फैला देंगे। तो इस तरीके से अच्छे से इसको हमें फैला देना है। अभी हम इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे भुना हुआ प्याज, हरा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे। मैंने इसमें थोड़े से पुदीने के पत्ते भी काट के डाल दिए हैं। घी ऐड करेंगे इसमें थोड़ा सा। और यहाँ पर मैंने ना येलो फूड कलर लिया हुआ है, इसको मैंने केवड़ा वाटर में मिक्स कर लिया है। फिर से इसके ऊपर हम राइस की एक लेयर बनाएंगे। तो यहाँ पे फिर से सेम वही प्रोसेस करना है, हमें प्याज स्प्रिंकल करना है, हरा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे, घी डाल रही हूँ मैं यहाँ पे। अब इसमें ये फूड कलर डाल देंगे। फूड कलर डालना ऑप्शनल है, आप चाहे तो आप इसमें केसर भी ऐड कर सकते हैं दूध में भिगो करके। तो देखिए हमारी जो बिरयानी की लेयर है ना ये बन गई है। तो अब इसको हमें कवर करना है। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है फॉइल पेपर। अच्छे से ना हम इसको कवर कर देना है ताकि इसका जो हीट है ना वो बिल्कुल भी बाहर नहीं आना चाहिए, क्योंकि इसके हीट में ही जो बिरयानी होती है ना वो दम होती है। तो अब इसको हम इस तरीके से कवर कर देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे दस मिनट हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रहना चाहिए। और यहाँ पे फ्रेंड दस मिनट के बाद ना मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया था और मैंने अब यहाँ पे मैं आधे घंटे के बाद में यहाँ पे जो बिरयानी है ना इसको मैं ओपन कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि बहुत ही ज़बरदस्त बिरयानी रेडी हुई है। जब भी आप बिरयानी को मिक्स करें ना तो हमेशा आप इसको कॉर्नर से मिक्स करें, बीच में से ना करें। तो यहाँ पे ये देखिए राइस, एक एक जो राइस है ना बिल्कुल खिला खिला बना हुआ है और ये देखने में काफ़ी ज़्यादा कलरफुल लग रहा है।
तो यहाँ पे ना मैंने बिरयानी को ना अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल का फ्रेंड्स ये रेडी हुआ है। ये सिर्फ दिखने में रेडी नहीं है फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था। तो अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे बिरयानी को। फिर उसके बाद ना हम इसे प्लेट में सर्व करेंगे। तो आप चलिए अब हम बिरयानी को प्लेट में सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को Egg Biryani की Recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप लोगों को मेरी Recipe पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ आप इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। और आप लोग इस Egg Biryani की Recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा और फिर उसके बाद आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों की Egg Biryani कैसी बनी थी। तो चलिए।